दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, भारतीय सेना के लिए बिहार में होगी बहाली, आठ जिलों के युवा हो सकेंगे शामिल, जानिए किन पदों के लिए मिलेगा मौका। जी हां, मुजफ्फरपुर के चक्कर मैदान में अगले साल 28 जनवरी से 22 फरवरी 2022 के बीच आठ जिलों की सेना बहाली आयोजित हो सकती है। सेना मुख्यालय ने इस संदर्भ में जोन वाइज बहाली की तिथि जारी कर दी है, लेकिन सेना भर्ती कार्यालय परिस्थिति और तैयारी के अनुसार बहाली की तिथि आगे पीछे कर सकती है। सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का सपना संजोए मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, दरभंगा, मधुबनी और समस्तीपुर जिले की युवा सेना की वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in पर विशेष जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आगामी सेना बहाली में soldier GD, soldier clerk, soldier technical, soldier nursing सहायक व सोल्जर ट्रेडमैन के पचपन हजार से अधिक युवा अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार के शहरी निकायों में बम्पर वैकेंसी, आउटसोर्सिंग पर बहाल किए जाएंगे कर्मचारी। जी हां, बिहार के 117 नए नगर निकायों में आउटसोर्सिंग पर बम्पर बहाली होगी। नगर निकायों के नए कार्यालय के लिए भी करीब एक हजार कर्मचारी आउटसोर्सिंग पर रखे जाएंगे। इसके अलावा नए नियुक्तियों में हजारों की संख्या सफाई कर्मचारियों की होगी। इसके अलावा नगर विकास एवं आवास विभाग ने सभी जिला पदाधिकारी, नगर आयुक्त और कार्यपालक पदाधिकारी को पत्र लिखकर इस बाबत आदेश जारी किया है कि हर हाल में इकतीस मार्च 2022 तक बहाली की प्रक्रिया पूरी कर लेने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि 117 नगर निकायों में खुलने वाले नए कार्यालय में IT boy, computer operator, tax collector, accountant और सफाई निरीक्षण के पद के लिए आउटसोर्सिंग पर बहाली होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में कब खुलेंगे स्कूल, शिक्षा मंत्री ने दिया ये जवाब। जी हां, बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने टाइम्स ऑफ इंडिया के साथ खास बातचीत में कहा है कि मौजूदा रुझान जारी रहा तो जुलाई से स्कूलों में कक्षाएं शुरू हो सकती है। हालांकि इस दौरान स्कूलों को कोविड सुरक्षा प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन करना होगा। उन्होंने आगे कहा कि कोरोना महामारी के कारण कक्षाओं के नुकसान की भरपाई के लिए राज्य सरकार जल्द ही विशेष उपाय शुरू करेगी। उन्होंने कहा कि जब स्कूल फिर से खुलेंगे तो नियमित कक्षाएं शुरू होने से पहले छात्रों की मदद के लिए कुछ क्रैश कोर्स आयोजित किए जाएंगे। साथ ही उन्होंने आगे कहा कि शिक्षा का ऑनलाइन तरीका सामान्य कक्षा शिक्षण की जगह नहीं ले सकता है। आज भी बड़ी संख्या में छात्रों के पास स्मार्टफोन या टैबलेट नहीं है, इसके चलते तब तक इसका फायदा नहीं पहुंच पाया है।
अगली बड़ी खबर, बाढ़ के पहले एक्शन में सरकार, मंत्री संजय झा बोले बांध टूटा तो दोषी अधिकारी नहीं बचेंगे। जी हां, बिहार में मानसून की एंट्री के साथ ही नीतीश सरकार अलर्ट मोड में आ गई है। बाढ़ के सुरक्षात्मक कार्यों का जायजा लेने के लिए जल संसाधन मंत्री संजय झा लगातार जिलों का दौरा कर रहे हैं। मंत्री संजय झा ने दो टूक शब्दों में कहा कि अगर किसी बांध पर कोई खतरा हुआ या बांध टूटा तो संबंधित दोषी अधिकारी नहीं बचेंगे। मंत्री संजय झा ने आगे कहा कि अगर अधिकारियों की गलती के कारण बांध को नुकसान पहुंचा तो उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अगली बड़ी खबर, भोजपुरी फिल्मों में अश्लीलता रोकने के लिए आगे आए रवि किशन, केंद्र, यूपी और बिहार सरकार को लिखा पत्र। गोरखपुर के भाजपा सांसद रवि किशन शुक्ला ने भोजपुरी फिल्म और गानों के माध्यम से समाज में फैलाई अश्लीलता पर रोक लगाए जाने हेतु सूचना एवं प्रसारण मंत्री भारत सरकार प्रकाश जावड़ेकर, प्रहलाद सिंह पटेल, संस्कृति मंत्रालय केंद्रीय राज्य मंत्री, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार व आलोक रंजन, कला संस्कृति एवं युवा विभाग मंत्री बिहार को पत्र लिखकर भोजपुरी फिल्म और गानों के माध्यम से समाज में फैलाई जा रही अश्लीलता पर रोक लगाए जाने हेतु और कठोर कानून बनाए जाने की मांग किए हैं। रवि किशन शुक्ला ने पूर्व में बन चुकी फिल्म और अश्लील गानों पर भी प्रतिबंध लगाए जाने की पुरजोर वकालत किया है। उन्होंने अपने पत्र में लिखा है कि आज का भोजपुरी फिल्म और गाना अश्लीलता का पर्याप्त बन गया है, जो गंभीर चिंता का विषय है। इससे युवा पीढ़ी के कोमल मन मस्तिष्क पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। इसीलिए भोजपुरी फिल्म और गानों की अश्लीलता पर लगाम लगाने की अविलंब आवश्यकता है। अगली बड़ी खबर, 15 जून से नए बस स्टैंड से चार जिलों के लिए चलेगी बसें, डीएम ने लिया तैयारियों का जायजा। जी हां, 15 जून से नालंदा, नवादा, शेखपुरा एवं जमुई के बसों का सुव्यवस्थित परिचालन पाटलिपुत्र बस टर्मिनल बैरिया से सुनिश्चित कराने हेतु जिला अधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने अधिकारियों की टीम के साथ स्थल भ्रमण कर तैयारी का जायजा लिया। साथ ही संबंधित अधिकारियों को पूरी तैयारी समय पर पूरा कर लेने का सख्त निर्देश दिया। उन्होंने द्वितीय चरण के तहत चार जिलों के लिए बस सेवा नियत तिथि को सुचारू रूप से शुरू करने हेतु ट्रांसपोर्ट प्रतिनिधियों के साथ आईएसबीटी में बैठक की। बैठक में पार्किंग व्यवस्था, काउंटर व्यवस्था, सर्विस स्टेशन, फेरी सेवा, ट्रैफिक व्यवस्था, शौचालय, पेयजल सहित यात्री सुविधाओं पर विचार विमर्श किया गया तथा प्रतिनिधियों से आवश्यक सुझाव, समस्या के बारे में जानकारी प्राप्त की गई। अगली बड़ी खबर, 16 जून से बिहार में शुरू होगा अनलॉक टू, मिलेगी और बड़ी छूट, सीएम नीतीश ने दिए संकेत। जी हां, बिहार में अनलॉक टू की शुरुआत 16 जून से हो रही है। 15 जून की रात 12 बजे तक अनलॉक वन प्रभावी रहेगा। इससे पहले अनलॉक टू में दी जाने वाली छूट पर व्यापक विमर्श जारी है। अनलॉक वन की भी समीक्षा हो रही है। सीएम नीतीश कुमार खुद कई जगह पर घूम कर देखेंगे कि आम लोग अनलॉक वन के गाइडलाइन का पूरी तरह पालन कर रहे हैं या नहीं। इस बार अनलॉक टू में कई छूटें मिलने की संभावना है। सूत्रों के अनुसार अनलॉक टू में धार्मिक स्थलों को छूट दी जा सकती है। इसके अलावा रेस्टोरेंट को भी 25 से 50 फ़ीसदी लोगों के साथ सर्व करने की छूट दी जा सकती है। शादी विवाह में शामिल होने वाले लोगों की संख्या भी 20 से बढ़ाकर 50 की जा सकती है। संभावना है कि नया आदेश पंद्रह दिनों के लिए प्रभावी रहेगा। इसके अलावा सभी तरह के दुकानों व प्रतिष्ठानों को रोज एक समय सीमा तक दुकान खोलने की छूट मिल सकती है। मॉर्निंग वॉक और बच्चों के खेल मनोरंजन के लिए पार्क खुल सकते हैं। शादी विवाह श्राद्ध में बीस से अधिक लोगों के शामिल होने की छूट मिल सकती है और फिर स्कूल को फ़िलहाल बंद ही रखा जाएगा। जुलाई में स्कूल शुरू करने का फैसला लिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में थम गई कोरोना की रफ्तार, पटना में मिले सैंतीस तो गोपालगंज में 45 नए मरीज़। जी हाँ, बिहार में लगाए गए लॉकडाउन की वजह से कोरोना की रफ्तार थम गई है। माना जा रहा है कि यह कोरोना की दूसरी लहर भी जा चुकी है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी किए गए अपडेट के मुताबिक राज्य में पिछले 24 घंटे में चार सौ सतासी नए मामले सामने आए हैं। इनमें सबसे अधिक मरीजों की संख्या गोपालगंज ज़िले में है। यह कोरोना के पैंतालीस नए मामले सामने आए हैं। वहीं अन्य जिलों की बात करें तो अररिया में बारह, बेगूसराय में सत्रह, दरभंगा में इक्कीस, कटिहार में पच्चीस, किशनगंज में अठारह, मधेपुरा में अठारह, पटना में सैंतीस, पूर्णिया में इकतीस, समस्तीपुर में उनतीस, सुपौल में अट्ठाईस और वैशाली में चौदह नए मरीज़ मिले हैं। वहीं बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या अब पाँच हजार तीन सौ ग्यारह तक पहुँच गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार के सात जिलों में वज्रपात और बारिश की संभावना। जी हाँ, मौसम विभाग ने बिहार के सात जिलों के लिए तत्कालिक अलर्ट जारी किया है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना ने बिहार के जमुई, नवादा, गया, लखीसराय, गोपालगंज, पश्चिम चंपारण, मुंगेर के लिए अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बिहार के तीन जिलों में आने वाले अगले अड़तालीस घंटों के दौरान मध्यम मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ बारिश की संभावना है। बिहार के इन सात जिलों में तेज हवा करीब तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने की संभावना है। मौसम विभाग ने लोगों को आकाशीय बिजली से बचने की सलाह दी है। साथ ही इन जिलों में बारिश और मेघ गर्जन के दौरान घर से न निकलने की सलाह भी दी गई है। अगली बड़ी खबर, फिर पलटी मारेंगे नीतीश, सीएम के करीबी नेता का दावा, बीजेपी से गठबंधन टूटना तय, आरजेडी कांग्रेस के साथ जेडीयू बनाएगी सरकार। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी माने जाने वाले जेडीयू नेता ने सनसनीखेज दावा किया है। जेडीयू के नेता का दावा है कि नीतीश कुमार फिर से पलटी मारने वाले हैं। बिहार में जेडीयू का बीजेपी से गठबंधन टूटने वाला है और नीतीश कुमार आरजेडी कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाएगी। जेडीयू के नेता ने दावा किया है कि गठबंधन टूटना फाइनल है, कांग्रेस से बात हो चुकी है। मांझी और मुकेश सहनी भी नीतीश कुमार के साथ रहेंगे, वे दोनों जाएंगे वहां। आपको बता दें कि जेडीयू नेता श्याम बहादुर सिंह ने कहा कि बीजेपी ने नीतीश कुमार के पेट में चूरा भोंका है। पिछले विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने जानबूझकर जेडीयू के उम्मीदवारों को हरवाया, ये बात खुलकर सामने आ चुकी है। सरकार बनने के बाद भी बीजेपी नीतीश कुमार के खिलाफ साजिश रच रही है, इसीलिए अब गठबंधन टूटना तय है। श्याम बहादुर सिंह ने आगे कहा कि गठबंधन टूटने का समय नजदीक आ गया है, दिन बहुत करीब आ गया है। अब बीजेपी और जेडीयू में तालमेल रहने की हर संभावना खत्म होती जा रही है। आप इस बारे में अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगली बड़ी खबर, पटना के महावीर मंदिर और राजगीर के विश्व शांति स्तूप की सुरक्षा में तैनात होगी विशेष सशस्त्र पुलिस। जी हां, राजगीर के विश्व शांति स्तूप और पटना के प्रसिद्ध महावीर मंदिर की सुरक्षा जल्द ही बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस को दी जा सकती है। राज्य के आधा दर्जन स्मारक व धार्मिक केंद्रों की सुरक्षा व्यवस्था गठित विशेष सशस्त्र पुलिस को देने का प्रस्ताव गृह विभाग को दिया गया है। पुलिस अधिकारियों के अनुसार जल्द ही इस दिशा में अंतिम निर्णय हो सकता है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स यानी कि सीआरपीएफ की तर्ज पर इसी साल बिहार विशेष सशस्त्र पुलिस बल का गठन किया गया है। इसके पहले यह बिहार मिलिट्री पुलिस के नाम से जानी जाती थी। अगली बड़ी खबर, इस साल हज यात्रा पर नहीं जा सकेंगे बिहार वासी, सऊदी अरब ने बाहरी लोगों को नहीं दी इजाजत। जी हां, बिहार हज कमेटी के चेयरमैन हाजी मोहम्मद इलियास हुसैन ने कहा कि सऊदी अरब ने हज के लिए बाहरी मुल्कों के लोगों पर रोक लगा दी है। इस साल साठ हजार लोगों को ही हज के लिए इजाजत दी गई है। ये सभी लोग स्थानीय होंगे। पिछले साल भी कोरोना के कारण अरब सरकार ने एक हजार स्थानीय लोगों को ही हज के लिए मंजूरी दी थी, जबकि सामान्य माहौल होने पर लाख से अधिक लोग दुनिया भर से हज के लिए पहुंचते हैं। उन्होंने बताया कि हज पर जाने के लिए इस साल भागलपुर सहित सूबे से पाँच हजार से अधिक लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया था। बिहार में अब बालू और गिट्टी माफियाओं की खैर नहीं, संपत्ति होगी जब्त, अवैध खनन में लगाए वाहनों की नीलामी कर देगी सरकार। जी हां, बिहार में बालू और गिट्टी का अवैध खनन करने वालों पर शिकंजा कसेगा। अवैध कारोबार करने वाले और इससे धन जमा करने वालों की संपत्ति सरकार जब्त करेगी। राज्य सरकार इसके लिए नया नियम बनाने की तैयारी कर रही है। साथ ही पूर्व के कानून का भी सहारा लिया जाएगा। अवैध बालू खनन और इसकी ढुलाई में पकड़े गए मशीन या वाहन को छुड़ाने के लिए जुर्माने की राशि का निर्धारण भी वाहन के मूल्य के अनुसार तय किया जाएगा। इसके अलावा पकड़े गए मशीन या वाहन को एक महीने तक उनके मालिकों द्वारा जुर्माने की राशि देकर नहीं ले जाने पर उसकी नीलामी कर दी जाएगी। बड़ी खबर, बिहार से वैष्णो देवी के लिए शुरू हो रही है दो साप्ताहिक स्पेशल ट्रेनें। जी हां, बिहार से वैष्णो देवी जाने वाले यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। देश भर में कोविड 19 के दूसरी लहर में ढलान देखते हुए रेलवे ने कई ट्रेनों को फिर से शुरू करने की तैयारी की है। इसी क्रम में बिहार से माता वैष्णो देवी जाने वाले एक साप्ताहिक ट्रेन को फिर सत्रह जून और दूसरी सत्ताईस जून से शुरू किया जा रहा है। Railway Barauni Katihar rail line पर और साप्ताहिक एक्सप्रेस ट्रेन के संचालन का फैसला किया गया है। आपको बता दें कि ट्रेन संख्या जीरो पाँच छह दो एक प्रत्येक गुरुवार को सत्रह जून से कामाख्या से खुलेगी।
यह
नवगछिया, हाजीपुर, छपरा, गोरखपुर से होते हुए आनंद विहार स्टेशन तक जाएगी। फिर ट्रेन संख्या जीरो पाँच दो दो आनंद विहार से प्रत्येक शुक्रवार को वापस लौटेगी, जो हाजीपुर से होते हुए नवगछिया कामाख्या स्टेशन तक जाएगी।
छः और
इसके अलावा सत्ताईस जून को ट्रेन संख्या जीरो पाँच छह पाँच पाँच हर रविवार को कामाख्या से नवगछिया स्टेशन के रास्ते बरेली, लुधियाना, अम्बाला, जम्मू तवी, उधमपुर होते हुए माता वैष्णो देवी कटरा स्टेशन जाएगी।
क्या पाँच उधम
यह ट्रेन तीस जून को फिर जीरो पाँच छह पाँच छह प्रत्येक बुधवार को कटरा से पठानकोट, जालंधर, सीतापुर, बेतिया के रास्ते नवगछिया होते हुए कामाख्या तक जाएगी।
कट से।
और अंत की बड़ी खबर, पटना वीमेंस कॉलेज में 19 जुलाई से शुरू होगा ऑनलाइन एंट्रेंस टेस्ट। जी हाँ, पटना वीमेंस कॉलेज में नए सत्र के लिए ऑनलाइन फॉर्म भराया जा रहा है। कॉलेज की वेबसाइट पर शाम को ऑनलाइन एंट्रेंस टेस्ट का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। इसमें समय, तिथि और सवालों की संख्या शामिल है। नोटिस के मुताबिक 16 जुलाई से मॉक टेस्ट और 19 जुलाई से एंट्रेंस टेस्ट शुरू हो जाएंगे। सभी यूजी और एमसीए विषय के लिए ऑनलाइन एंट्रेंस टेस्ट लिया जाएगा। पिछले साल भी कॉलेज ने ऑनलाइन एग्जाम लिया था। छात्रों की सुविधा के लिए प्रत्येक विषय का मॉक टेस्ट भी लिया जाएगा। इससे छात्राओं को समझ आएगा कि कैसे एंट्रेंस में एग्जाम देना है। इसके बाद फाइनल एंट्रेंस टेस्ट भी होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी विषयों की परीक्षा 90 मिनट की होगी और 100 एमसीक्यू सवाल होंगे। एंट्रेंस टेस्ट साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे तक होगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में स्कूल और कॉलेज को जुलाई से शुरू करना चाहिए या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।